उलम्पिक में चाइना हर बार टॉप 5 में ही फिनिश करता है और अगर हम इंडिया के पिछले 25 सालों का रिकॉर्ड देखें तो इंडिया ने जो बेस्ट फिनिश किया है वो लास्ट यर किया है और वो भी 48 पोजिशन पर हम इंडिया के बात नहीं करते हैं क्योंकि उसके कई सारे रिजन है इंडिया उलम्पिक में इतना अच्छा क्यों नहीं है इस पर फोकस ना करते हुए आज हम फोकस करेंगे इस बात पर कि चाइना इतना अच्छा क्यों है सबसे में जिजन चार-पांस साल से ही वहाँ की बच्चों के ट्रेणिंग स्टार्ट हो जाती है और उन्हें वहाँ हर चीज से दूर रखा जाता है उनकी दिमाग में बच्पन से ही एक चीज डाल दी जाती है कि तुम्हें ओलंपिक में मेडल लेकर आगे घर से दूर, दुनिया के सारे डिस्ट्रेक्शन से दूर कहीं आना जाना नहीं, ना किसी शादी में, ना किसी पाटी में, ना दोस्तों से मिलना कहीं घुमने नहीं जाना, ना टीवी, ना फोन, पूरा फोकस ट्रेनिंग पर इंसान चाहे भी तो distret कैसे होगा क्योंकि सारे distraction कोई वहां से हटा दिया गया है अब वहाँ पर काम ही एक ही है करने को तो इंसान ना भी चाहे तो भी उसका focus उसी काम पर होगा क्योंकि दूसरा कोई काम ही नहीं वहाँ पर ताइम के लिए आप करते हैं और कैसे करते हैं हमारे यहां लोग को status लगाने से ही फुरसत नहीं है कुछ लोग status बनाते हैं और कुछ लोग सिर्ट लगाते हैं देखो status लगाना पूरी बात नहीं है पूरी दुनिया में आपकी success की गुँझ होनी चाहिए लेकिन पहले status बनाओ तो सही हमने यहां पर एक्जामपल लिया चाहिना की ओलम्पिक का लेकिन इसको रिलेट करना अपने काम से अपने ड्रीम से अपने गोल से क्या उतना sacrifice करते हो आप? क्या उतना hard work करते हो आप? वो भी इतनी consistency की साथ phone, tv, social media, friends, relative इतने सारे entertainment से दूर रहेका उन्होंने सारे distraction को ही हटा दिया और यहां तो distraction को हम side में रख कर चलते हैं बार बार distract होते हैं distraction को आप जड़ से खतम क्यों नहीं कर देते हैं कुछ ऐसा करो कि आप जा कर भी distract ना हो पाओ एक साल के लिए खुद भी गायब हो जाओ और सारे distraction को भी गायब कर दो गायब हो जाओ social media से हर जगस ना किसी रिस्किदार के यहां आना जाना ना किसी party में, ना किसी event में पूरा focus खुद पर, अपने goal पर, अपने dream पर इसके लबा कोई चीच होनी ही नहीं चाहिए तो होगी तो दीखेगी, अगर distraction आपके side में तो वो आपको distract करेगा ही करेगा और अगर नहीं है तो automatic लिए आपका focus आपके काम पर होगा, और जैसे जैसे आपका focus बड़ेगा आप और improve होते जाओगे आप अंदर से motivated फिल करोगे आपकी will power time के साथ में और ज़्यादा strong होगी focus आपकी एक habit बन जाएगी एक time के बाद में एक साल पहले आप जो थे और अभी आप जो हो उसमें कितना फर्क है बाहर से भी और अंदर से भी कईयों के अंदर से फर्क आया होगा कईयों के अंदर से फर्क नहीं आया होगा कईयों के अंदर कुछ अच्छे changes आया होगे थोड़े improve होगे और कईयों पहले से भी जादा गिर चुके होगे पर सवाल यह है कि जितना आप improve होना चाहते थे या फिर जितना आप कर सकते थे उतना किया या नहीं किया That's the main problem देखो जो बीद गया सो बीद गया अगर पच्तावा करना है अपनी गल्तियों को सुधारना है तो आप ध्यान से सुना एक साल का समय यह तुमारे पास अगर तुमारा सोशल मीडिया का काम है तो तो फिक ठीक है लेकिन अगर नहीं है तो सारे टाइम डेसिंग सोशल मीडिया से दूर हो जाओ एक साल के खुद पर फोकस करो अपने काम पर फोकस करो अपने सपनों को जीओ अपने आपका बेस्ट वर्जन निकालो सारी नेगेटिव चीयों से दूर हो जाओ दरसाता है ना कभी-कभी खुद पर शरम आती ना खुद पर लेकिन अब ऐसे काम करो कि खुद पर गर्व खामोशी से मेनत करो ताकि आपकी जो कामियाँ भी है वो दुनिया भर में शोड मचा बोलो कम और काम जधा करो खुद को लोग कर लो इस दुनिया से एक हफते के लिए, ایک मेने के लिए, छे मेने के लिए, एक साल के लिए जितना टायम आपको लगे और इतने टायम आपको ना कहना होगा कही सारी चीजों को जुटा दिखावा करना, फालतो की बाते करना, बंद करना होगा सोचते रहना कि ये करू या ना करू, करू या ना करू, करू या ना करू, इसके बजाए करना एक दर्वाजा लगा कर खुद को बंद कर लो कुछ टाइम के लिए ताकि फ्यूचर के लिए आपके बहुत सारे दर्माजे खुल जाए और रोक इतिने क्या खुपात कहिए कि जग में रहकर कुछ नाम करो अभी शुरुवात करो लक्ष का ध्यान करो यूना बेट कर बीच गहा में मन्जिल का इंतरजार करो समालो खुद को यूना विश्राम करो तुम सपनों में उडान भरो उठो चलो आगे बढ़ो खुद के सपने साकार करो इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्स करो तुम पाना सखो इसी कोई मन्जिल नहीं हार जीत का ख्याल मत करो अडी करे का लक्ष का रस्पान करो